दोस्तों, जब से प्राइवेट यूनिवर्सिटीज का एक्ट पास हुआ, एक्ट आया कि अब हिंदुस्तान में प्राइवेट संस्थान, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज, निजी विश्वविद्यालय भी बनाए जा सकते हैं। तभी से कई यूनिवर्सिटीज आई, कई यूनिवर्सिटीज के ऊपर कुछ स्कैम्स भी आए, यूनिवर्सिटीज को बंद कराया गया, साथ में ही ऐसी कई एक्टिविटीज चलती रही। आज हम बात करने वाले हैं जिस प्राइवेट यूनिवर्सिटी के बारे में, उसका नाम है ARNI UNIVERSITY, जो यूनिवर्सिटी स्थित है हिमाचल प्रदेश में, कांगड़ा में यूनिवर्सिटी स्थित है। थोड़ा बताऊंगा उसके बारे में, बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। दोस्तों, ARNI UNIVERSITY की हम लोग बात करें, हिमाचल प्रदेश में यूनिवर्सिटी स्थित है, ये कांगड़ा में स्थित है यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी के पास यूजीसी का अप्रूवल है, 2009 से यूनिवर्सिटी स्थित है, 2009 से यूनिवर्सिटी काम कर रही है। 2013 में इंस्पेक्शन हुआ, वो भी आप इनकी यूजीसी की साइट पर जाकर देख सकते हो। आप जब जाते हो यूजीसी की वेबसाइट पर, आप जाएंगे हिमाचल प्रदेश में तो तीसरे चौथे नंबर पर ही ARNI UNIVERSITY का नाम वहां स्थित है। दोस्तों, इस यूनिवर्सिटी के पास यूजीसी का अप्रूवल है, कोर्सेज चलाती है, जैसे bachelor of arts, bachelor of commerce या फिर बैचलर ऑफ साइंस की बात करें, मैनेजमेंट की बात करें, और भी कुछ कोर्सेज चलते हैं यूनिवर्सिटी के अंदर। और अगर हम अच्छे कोर्सेज की बात करें यूनिवर्सिटी में, उनमें से एक कोर्स है पीसीआई का, फार्मा काउंसिल ऑफ इंडिया का। फार्मा काउंसिल ऑफ इंडिया की वजह से ही इनके पास बी फार्मा भी है, डी फार्मा भी है। टॉपिक ये नहीं है कि क्या कोर्सेज अप्रूव्ड हैं इस यूनिवर्सिटी के पास, इसके ऊपर तो हम एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे, तब बताएंगे यूनिवर्सिटी के बारे में। बट मैं आपको बता दूं कि आजकल हमारे पास कई ऐसी marksheets आप ही स्टूडेंट्स हमें व्हाट्सएप करते हो वेरिफिकेशन के लिए, या फिर बताते हो किस तरह से डॉक्यूमेंट्स लिए या किस तरह से डॉक्यूमेंट्स आपने नहीं लिए, या क्या क्या क्वेश्चंस हैं आपके दिल में और क्यों इनसिक्योरिटी है आपके दिल में, उसके रिगार्डिंग हम लोग बात करेंगे। दोस्तों, बात है 2017 या 2018 की। यूनिवर्सिटी ने उस समय तक कई डॉक्यूमेंट्स दे दिए थे स्टूडेंट्स को। उसके बाद उनमें से ही एक स्टूडेंट ने जब यूनिवर्सिटी विजिट किया, दोस्तों पहले तो ये समझिए कि ये यूनिवर्सिटी जो है अब तक कई बार अलग-अलग मैनेजमेंट के हाथों में जा चुकी है, या ये मान लीजिए कि अलग-अलग इसके ऑनर चेंज हो चुके हैं। ARNI UNIVERSITY विवादों के घेरे में हमेशा रही है, कभी स्टाफ की सैलरी को लेकर, कभी स्टाफ के मैनेजमेंट को लेकर, तो कभी स्टूडेंट्स परेशान हैं। स्टूडेंट्स अक्सर कंप्लेंट करते हैं, बोलते हैं कि हमें ठीक से पढ़ाया नहीं जा रहा है, और भी कई चीजें आप अगर यूट्यूब पर सर्च मारेंगे कई चीजें आपको मिल जाएंगी। उनमें से ही कई वीडियोस हम लोग भी बताना चाहेंगे आपको अपने चैनल के माध्यम से।
ARNI UNIVERSITY काठगढ़ में पढ़ने वाले करीब 1100 बच्चों के भविष्य पर तलवार लटकी हुई है तथा एग्जाम ना होने के कारण परीक्षार्थी काफी हताश है। अभी तक बच्चों के पेपर नहीं हो पाए हैं। एग्जाम को लेकर यूनिवर्सिटी द्वारा थोड़े-थोड़े दिन बाद नए-नए नोटिस निकाल दिए जाते हैं और जब स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी में पहुंचते हैं तो वहां पर मैनेजमेंट का कोई भी सदस्य दिखाई ही नहीं देता है। इस संबंध में आज ARNI UNIVERSITY इंदौरा से करीब 50 छात्र छात्राओं ने राज्यपाल हिमाचल प्रदेश को एसडीएम ज्वाली सलीम आजम के द्वारा एक ज्ञापन भेजा। परीक्षार्थियों ने कहा कि उनके एग्जाम दिसंबर माह में होने थे, लेकिन आज तक नहीं हो पाए हैं। परीक्षार्थियों ने कहा कि इस समस्या को लेकर वे मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर से भी मिले और लिखित शिकायत दी, परंतु आज तक उस पर भी कोई कार्यवाही नहीं हो पाई है। अगर बच्चों
तकरीबन 1100 बच्चा हमारी यूनिवर्सिटी में पढ़ता है जो तो, तो सभी प्रॉब्लम्स में है। जहाँ तक फ़ीस की बात है तो फ़ीस हमें टाइम टू टाइम पे देनी पड़ती है। उसके लिए अगर लेट फ़ी हो जाए तो उसके लिए फिफ्टी रुपये पर डे चार्ज भी करते हैं। बट सर।
कैंटीन का ही बुरा हाल है कैंटीन में पैसे
सर ये अपने रूम से ऑफिस तक गाड़ियों में आ रहे हैं और हम अपने घर से अपने व्हीकल्स में आ रहे हैं।
अच्छा।
हम सर कल रात से हम बाहर ही बैठे हैं कल रात से हम बाहर ही बैठे हैं।
बट
कल सुबह से सर।
सर ये है कि बस ये दो दो दिन करके दो दो दिन करके ना बस हमारा टाइम निकाल रहे हैं।
हर नेक्स्ट मंडे नेक्स्ट मंडे बोल के सर ये ऐसे ही कर रहे हैं।
तो दोस्तों 2017-18 में जब कुछ डॉक्यूमेंट को लेकर कोई एक स्टूडेंट गया यूनिवर्सिटी में अपनी डिग्री अप्लाई करने के लिए, तो वहाँ रजिस्ट्रार साहब ने लोकल पुलिस को कंप्लेंट करके उस स्टूडेंट्स के अगेंस्ट एफआईआर दर्ज करवा दी। एफआईआर दर्ज कराने के बाद में उस स्टूडेंट को भी अरेस्ट किया गया और जब पता चला कौन कंसल्टेंट बीच में था, उस कंसल्टेंट को भी अरेस्ट किया गया और जेल भेजा गया। ऐसी भी एक कंडीशन हो चुकी है इस यूनिवर्सिटी के साथ, ऐसी घटना हुई थी यूनिवर्सिटी के साथ। इसके बारे में और डिटेल इंफॉर्मेशन चाहते हैं आप लोग तो आप यूनिवर्सिटी को भी पर्सनली मेल करके ये चीज पूछ सकते हैं, यूनिवर्सिटी आपको जरूर रिप्लाई करेगी। दोस्तों बात ये नहीं है कि यूनिवर्सिटी ने कंप्लेंट क्यों कराई, बात यह भी नहीं है कि यूनिवर्सिटी के पास वो डॉक्यूमेंट गलत थे या सही थे, बात सिर्फ ये है कि यूनिवर्सिटी क्योंकि विवादों के घेरे में हमेशा रही है किसी ना किसी चीज को लेकर, और अब फिर से कुछ चीज तेज हो गई है जो आप लोग हमें डॉक्यूमेंट्स अक्सर भेजते हो, मतलब साफ है कि या तो डॉक्यूमेंट्स पुराने हैं या डॉक्यूमेंट्स अभी नए हैं, बट इसके पीछे हकीकत क्या है वो तो आप लोग ही बेहतर जानते हैं। बट इस यूनिवर्सिटी को रैंकिंग देने की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, सभी यूनिवर्सिटीज की तरह ऐसी कई यूनिवर्सिटीज चल रही हैं, चलती रहेंगी। यूनिवर्सिटी यूजीसी अप्रूव्ड है, यूनिवर्सिटी के पास कुछ अप्रूवल्स हैं, यूनिवर्सिटी के साथ प्रीवियसली क्या हुआ था, यूनिवर्सिटी के पास में साथ में क्या हुआ था, मैनेजमेंट के साथ में क्या प्रॉब्लम्स रही हैं, सैलरीज को लेकर स्टूडेंट्स ने क्या प्रॉब्लम्स फेस की हैं, ये सब हम डिटेल वीडियो बनाएंगे। आपके दिल में जो जो जिस जिस तरह के भी ARNI UNIVERSITY को लेकर सवाल हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ताकि हम एक इंडिविजुअल वीडियो बना सकें, क्योंकि हम अब बहुत जल्दी एक वीडियो बनाएंगे ARNI UNIVERSITY डिटेल वीडियो, क्या क्या अप्रूवल्स है, कब यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश हुई, कहां यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश है, कौन कौन स्टाफ है, इन चीजों को लेकर। और साथ ही आप कमेंट्स को भी कवर करने की कोशिश जरूर करेंगे, तो आप हमें कमेंट जरूर बताएं कि कमेंट में आप क्या चाहते हैं पूछना ARNI UNIVERSITY के बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।